Class tenth employability skills information technology code है 402, यूनिट नंबर एक देख रहे हैं communication skills. यहां बात करेंगे verbal communication की। कम्युनिकेशन मतलब बातचीत, वार्तालाप, डिस्कशन, डिबेट। तो इसमें क्या-क्या चीज़ें आ सकती हैं? इसमें साउंड आ सकता है, जैसे मैं अभी साउंड प्रोड्यूस कर रहा हूं उसी से आप सुन रहे हैं। वर्ड्स आ सकते हैं, शब्द हम बोलते हैं, शब्दों को पिरो के हम सेंटेंस बनाते हैं, वाक्य बनाते हैं। लैंग्वेज, किस भाषा में आप बात कर रहे हैं, हिंदी में, अंग्रेजी में, जापानी में। और स्पीच, स्पीच का मतलब है कि क्या टोन है, कब आप रुक रहे हैं, कितना तेज़ी से बोल रहे हैं, क्या इंटेंसिटी है, ये सारी चीज़ें स्पीच में आ जाती है। तो verbal communication में एक बड़ा मिसकंसेप्शन है कि हम इसको मानते हैं कि बोला जाने वाला जो बातचीत हो रही है वो हमारा verbal communication होता है, लेकिन ऐसा नहीं है। इसमें रिटन भी आता है, लिखित भी आता है। तो verbal communication सबसे इंपॉर्टेंट, सबसे ज़रूरी और सबसे इफेक्टिव, सबसे कारगर तरीका है जब हम बातचीत करते हैं। क्यों? क्योंकि यहां पर हम एक तो अपने इमोशंस देखें, दोनों बातचीत कर रहे हैं आपस में, एक दूसरे को अपने इमोशन हाथों के ज़रिए दिखा रहे हैं। अगर हम ये अपनी जो verbal communication स्किल है, या कहें कि बातों से या लिख कर जो बोलने की कला है, इसको हम आगे बढ़ा लें या इसको इम्प्रूव कर लें, तो हम दूसरों के साथ ज़्यादा कनेक्ट हो सकते हैं या उनको अपने तरफ आकर्षित कर सकते हैं, अपनी एक इज्जत बना सकते हैं, रेपो बना सकते हैं। तो हम बात करेंगे कुछ बहुत ज़रूरी verbal communication के जो फॉर्म्स हैं, प्रकार जो हैं। verbal communication के अलग-अलग तरीके के प्रकार हैं। इसमें सबसे पहली चीज़ आती है इंटरपर्सनल कम्युनिकेशन। इसका तात्पर्य यह है कि हम जब आपस में बात करते हैं, यहां पर दो लोगों के बीच में बातचीत चल रही है, दो इंडिविजुअल इन्वॉल्व हैं, और इसे हम फेस टू फेस या वन टू वन कॉन्वर्सेशन भी कहते हैं। ये फॉर्मल भी हो सकते हैं। मान लीजिए ये दोनों दोस्त हैं तो इसे हम फॉर्मल कम्युनिकेशन कहेंगे। मान लीजिए ये बॉस हैं और ये इनके सबॉर्डिनेट हैं, तो इसे हम इनफॉर्मल कम्युनिकेशन कहेंगे। जैसे एक मैनेजर बता रहे हैं एम्प्लॉय से, तो ये इनफॉर्मल हो गया। दो दोस्त आपस में बात कर रहे हैं होमवर्क के बारे में, तो इनफॉर्मल हो गया। और दो आपस में लोग बात कर रहे हैं फ़ोन पे या वीडियो कॉल पे, तो ये फॉर्मल भी हो सकता है, इनफॉर्मल भी हो सकता है, लेकिन ये इंटरपर्सनल कम्युनिकेशन में आएगा।
दूसरा फॉर्म या दूसरा प्रकार है verbal communication का रिटन कम्युनिकेशन। जैसे मैंने बताया, वर्बल में हमेशा हम सोचते हैं कि भाई बातचीत वाली प्रकार है ये वार्तालाप का, लेकिन ऐसा नहीं है। लिखित कम्युनिकेशन, लिखित बातचीत, लिखित वार्तालाप भी verbal communication में आता है। तो यहाँ पर जब हम लिख लिख के भेजते हैं, चाहे, और सबसे बड़ी बात है कि हम हम लिखें चाहे हाथ से लिखें या टाइप करें, तो जो हम लेटर भेजते हैं, सर्कुलर्स भेजते हैं, रिपोर्ट बनाते हैं, मैनुअल बनाते हैं, एसएमएस जो भेज सकते हैं, आजकल व्हाट्सएप भेजते हैं, व्हाट्सएप मैसेज भेजते हैं, सोशल मीडिया पे जो हम चैट करते हैं, चाहे वो फेसबुक पे हो रहा हो चाहे ट्विटर पे हो रहा हो, तो ये सारी जो चीज़ें हैं आती हैं रिटन कम्युनिकेशन में। जैसे एक मैनेजर किसी एम्प्लॉय को, उन्होंने बड़ा अच्छा काम किया, उनको एक लेटर भेज रहे हैं कि आपने बहुत अच्छा काम किया, उनको अप्रिशिएट कर रहे हैं, उनकी तारीफ कर रहे हैं। या ग्रैंड मदर को आप अपनी जो नानी है या अपनी दादी है उनको लेटर लिख रहे हैं और पूछ रहे हैं कि आपके हालात क्या हैं, आपके हालचाल क्या हैं। स्मॉल ग्रुप कम्युनिकेशन, इसमें एक छोटा ग्रुप है, बहुत बड़ा ग्रुप नहीं है, यानी ज़्यादा से ज़्यादा पंद्रह लोग, दो भी हो सकते हैं, चार भी हो सकते हैं, लेकिन ज़्यादा से ज़्यादा पंद्रह बीस लोग से ज़्यादा नहीं होंगे। तो ये कम्युनिकेशन ये तब होता है, इसको आप कह लीजिए जब दो से ज़्यादा लोग इन्वॉल्व हों और यहाँ पर आपस में एक कॉन्वर्सेशन चल रहा है, बातचीत चल रही है। ये प्रेस कॉन्फ्रेंस हो सकता है, ये बोर्ड की मीटिंग हो सकती है, या टीम मीटिंग हो सकती है, आपस में ग्रुप डिस्कशन हो सकता है। इसको हम स्मॉल ग्रुप, इसे हम एस जी एस कहते हैं, एस जी सी कहते हैं, small group communication. Public communication की बात यह होती है कि एक साहब यहाँ पर हैं और ये बहुत सारी एक गैदरिंग है, उनको एड्रेस कर रहे हैं। जैसे आप स्टेज पे खड़े हैं, नेताजी खड़े हैं, वो एड्रेस कर रहे हैं। जैसे यहाँ पर देखिए, ये जस्टिन ट्रूडो हैं, कनाडा के सर्वे सर्वा या कहें कि प्रधानमंत्री। और इस तरीके के कम्युनिकेशन में यहाँ पर एक साहब इंडिविजुअल बाकी लोगों को एड्रेस करते हैं, जिसमें गैदरिंग है, काफ़ी सारे लोग हैं। तो इलेक्शन कैंपेन, जैसे मान लीजिए मोदी जी बंगाल में इलेक्शन कैंपेन में है, तो उसे हम पब्लिक कम्युनिकेशन कहेंगे। या जो डिग्नेटरीज हैं, बड़े-बड़े लोग हैं, जब आते हैं तो वो अपना की नोट वगैरह देते हैं लोगों को, उसे हम पब्लिक कम्युनिकेशन कहते हैं। verbal communication के कुछ फ़ायदे हैं, कुछ नुकसान भी है। सबसे पहली चीज़ ये है कि फ़ायदे ये हैं कि ये ईजी मोड ऑफ कम्युनिकेशन है। इसका मतलब ये क्या होता है कि अगर लोग आपस में बात करते हैं, चाहे वो सामने-सामने बात करें या फिर वो कैसे कैसे कर रहे हैं, लिखित रूप में बात कर रहे हैं, तो फटाफट रिस्पांस मिलता है। जैसे आप चैटिंग भी कर रहे हैं लिखित रूप में तो फटाफट रिस्पांस मिलता है। तो आप इनके इनका एक मैसेज जाएगा, उसके अनुसार ये अपना अपना जवाब देंगे, फिर इनके जवाब के अनुसार ये इनसे बात करेंगे। कहने का मतलब कि आप अपना रिस्पांस फटाफट चेंज कर सकते हैं या फिर उस तरीके से जवाब दे सकते हैं। डिसएडवांटेज ये है कि यहाँ पर होता यह है कि आप कह रहे हैं खेत, वो समझ रहे हैं खलिहान।
अगर हम सही शब्दों का चयन नहीं करते हैं, अगर राइट वर्ड्स का यूज़ नहीं करते हैं, तो गलत हो जाता है मामला। verbal communication ऐसे, ऐसी बातचीत जिसमें मौखिक तौर पे या लिखित तौर पे आप वार्तालाप करते हैं, बातचीत करते हैं, इसको मास्टर कैसे करें? कई लोगों को आपने देखा होगा कि जो जब सामने आते हैं तो वो, या लोगों के सामने आते हैं तो वो नर्वस हो जाते हैं। ख़ास तौर पे जब पब्लिक, पब्लिक ग्रुप बहुत सारा होता है तो उनके पैर कांपने लग जाते हैं, हार्ट बीट बढ़ जाती है। चाहे वो अपने टीचर से बात कर रहे हों, किसी बड़े मैनेजर से बात कर रहे हो या सुपरवाइजर से बात कर रहे हों, प्रबंधक से बात कर रहे हों, अपने किसी से भी बात कर रहे हो, वो थोड़ा सा घबराते हैं, डरते हैं। लेकिन कुछ तरीके हैं जिससे आप इसको बढ़ा सकते हैं। अपनी जो बातचीत की कला है उसको आप निखार सकते हैं। तो उसके तरीके क्या है? सबसे पहले जो आपको बोलना है उसको पहले सोच लीजिए। जो भी टॉपिक है उसको पहले से सोच के जाइए। जैसे अगर आपको बजट के बारे में बात करनी है तो आपको बजट के बारे में सारी चीज़ें पता होनी चाहिए। आप वहीं जाके नहीं बोल सकते क्योंकि आपके पास कंटेंट नहीं रहेगा बोलने के लिए। तो जब आपके पास कंटेंट नहीं रहेगा तो आप क्या बोलेंगे? और आप ये देखिएगा कि अगर आप इसको बोरिंग बनाएंगे तो लिसनर या सुनने वाला कब तक सुनेगा? थोड़ा आपको इंटरेस्टिंग बनाना होगा इसको। और सबसे अच्छा तरीका, अगर आप बहुत ज़्यादा घबर-, घबराते हैं तो आप इसको पहले से ही लिख के ले जाइए, क्योंकि आप जब लिखेंगे तो आपके दिमाग में बैठ जाएगा और आपको पता रहेगा मुझे कब क्या बोलना है। दूसरी इसमें जो इंपॉर्टेंट बात आती है, कॉन्साइज एंड क्लियर। एक ही बात कई लोग 10, अ, सेंटेंसेस में भी नहीं कह पाते, कोई दूसरा आदमी एक ही सेंटेंस में सब कुछ कह देता है। ओके, आपने देखा होगा आपके पिताजी जब घर आते हैं और वो एक शब्द कहते हैं, आपको सब समझ में आ जाता है। तो एक तो क्लियरली कहना है, हर शब्द क्लियर हो, अच्छी आवाज़ में हो, और धीरे धीरे मॉडरेट स्पीड, बहुत धीरे भी नहीं, बहुत फास्ट भी नहीं। आप जो इन्फॉर्मेशन शेयर करना चाहते हैं वो आपको पता होनी चाहिए कि भाई आप क्या बोलना चाह रहे हैं। हर चीज़ को बार बार मत बोलिए, रिपीट मत करिए, इससे थोड़ा सा दूसरे को अनईजी भी होता है। कॉन्फिडेंस और बॉडी लैंग्वेज, आपका जो कॉन्फिडेंस है या आपका बॉडी लैंग्वेज है वो बताता है कि आपको अपने सब्जेक्ट या अपने कॉन्सेप्ट या अपनी बातचीत पे कितना विश्वास है। कॉन्फिडेंस बहुत ज़रूरी है। देखिए क्या ज़्यादा से ज़्यादा क्या होगा, अगर आपके पास अच्छी वोकैबुलरी है, शब्द हैं और आपके पास एक्सपीरियंस है, आप अच्छा बोल सकते हैं। आंखों से आंख मिलाइए, सीधे खड़े रहिए और उनकी बातों को भी सुनिए, अटेंटिव रहना है और गले में हाथ नहीं डालना है, लेकिन दोस्ती या कहें फ्रेंडशिप के लेवल पे रहना है आपको। थोड़ा रूड नहीं होना है, आर्ग्यूमेंटिव नहीं होना है, लड़ाई झगड़े के मोड में नहीं रहना है और कोई बात सुन के एकदम से झट झट से बिल्कुल जवाब नहीं दे देना है।
अब सवाल जवाब किए जाएं। Which of the following is an example of oral communication. अब आप देखें यहां पर ये NCERT के जवाब हैं, तो मैं आपको इससे रिलेट करूंगा। तो कौन कौन सा है इसमें उत्तर? जब आप ओरल मतलब आप जब जबान से बोलेंगे और वो वो आपके कान, वो दूसरा आदमी कान से सुनेगा और वाइस वर्सा होगा। तो ये फ़ोन कॉल है वो तरीका जिसे आप ओरल कम्युनिकेशन कहते हैं, बातचीत मौखिक तौर पे। What are the types of words we should use for verbal communication? Verbal communication के लिए क्या क्या चीज़ें यूज़ कर सकते हैं, कैसे वर्ड यूज़ कर सकते हैं? तो आपको सिंपल यूज़ करना है, आपको शशि थरूर नहीं बनना है, है ना। आपको फाइबर ग्लास्टिक, फाइबर क्या होता है वो मुझे, फाइबर गैस्ट्रिक ऐसे कोई शब्द होता है, जस्ट हैप्पी बोल सकते हैं, ऐसा उसी की जगह एक शब्द मैंने लिया एग्जाम्पल। या ऐसे गंभीर या, या ना समझने वाले शब्दों को यूज़ करके आप अपने नज़रों में तो इज्जत बढ़ा सकते हैं, लेकिन दूसरे को समझ में ही नहीं आएगा तो आपकी बातचीत तो पूरी नहीं हुई ना। Why do we use emails? Emails हम क्यों इसलिए यूज़ करते हैं? पहली चीज़ तो यह है कि आप कम्युनिकेट करना चाहते हैं, बातचीत करना चाहते हैं, और बहुत अच्छा तरीका है। जैसे हम लेटर भेजा करते थे पहले, लिख के यहाँ लेटर भेज दीजिए, फटाफट पहुँच जाता है, वहाँ से फटाफट जवाब आ जाएगा। टू शेयर डॉक्यूमेंट फाइल। अब ईमेल में फ़ायदा ये है कि चाहे आप फोटो रखना चाहें, चाहे आप PDF रखना चाहें, चाहे आप कोई वर्ड डॉक्यूमेंट या स्प्रेडशीट जो भी है सब इसमें अटैच कर सकते हैं आप, ऑडियो वीडियो भी कर सकते हैं बल्कि। अब रियल टाइम पे तो बात नहीं होती है ऐसे ईमेल से, थोड़ा टाइम लगता है, और कम्युनिकेशन का रिकॉर्ड तो होता है क्योंकि ईमेल आपके पास रहता है, आ, लेकिन इसको इसमें नहीं जोड़ा इन्होंने, ए और बी दिया हुआ है। मेरे हिसाब से तो डी भी होना चाहिए, लेकिन लेकिन चलिए ये थोड़ा सा, ये दोनों इस पर स्ट्रॉन्ग पड़ रहे हैं डी पे, तो ए और बी इसका उत्तर मान लेते हैं। List the different types of verbal communication, include examples for each verbal communication type. तो इसका हम इसके बारे में डिस्कस हम कर चुके हैं अभी, तो मैं फटाफट बता देता हूँ आपको। उत्तर तो आपको ऐसे लिखना है। एग्जाम्पल ये है कि जब आप एक मैनेजर हैं, यहाँ पर एक एम्प्लॉय हैं, दोनों आपस में बात कर रहे हैं, या इनको काम समझा रहे हैं, या इन्होंने काम बहुत अच्छा किया इसको अप्रिशिएट कर रहे हैं, या इन्होंने काम खराब किया तो ये नहीं समझा रहे हैं। ये तरीका हो सकता है इंटरपर्सनल कम्युनिकेशन का। रिटन मतलब लिखित है, आप लिख के कुछ भेज रहे हैं, जैसे आप अपने दोस्त को लिखित में हैप्पी बर्थडे बोल रहे हैं, ये हो सकता है। बाकी एग्जाम्पल तो है ही आप तो। स्मॉल ग्रुप कम्युनिकेशन है, मतलब कुछ लोग आपस में बातचीत कर रहे हैं, कम ग्रुप, कम का ग्रुप है, पंद्रह बीस से कम के लोग हैं, और चाहे प्रेस कॉन्फ्रेंस हो रही हो, बोर्ड मीटिंग है, टीम मीटिंग है, वहाँ बातचीत कर रहे हैं। पब्लिक कम्युनिकेशन का मतलब ये होता है कि एक आप बहुत सारी गैदरिंग को एक साथ अपनी बात पहुँचा रहे हैं, चाहे वो इलेक्शन कैंपेन हो या कोई बात या कोई प्रवचन देना हो, वो भी इसमें आ जाएगा। चलिए साहब, ये बात होती है इस डिस्कशन की। बहुत शुक्रिया, बहुत मेहरबानी आप सभी की।